दोस्तों, आज का नाश्ता बनाने के लिए मैंने एक कटोरी बेसन को चाल के लिया, आधा छोटा चम्मच नमक डाला, एक चौथाई चम्मच काला नमक और आधा छोटा चम्मच धनिया का पाउडर, एक छोटा चम्मच कुटी लाल मिर्च डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। फिर हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर गाढ़ा बैटर बना लेंगे। बैटर हमारा गाढ़ा बन चुका है और इसके बाद में मैं इसमें डाल दूँगी एक बारीक कटा हुआ प्याज, एक बारीक कटा हुआ टमाटर, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च और एक आलू को जिसको मैंने कद्दूकस कर लिया था। आप इसमें अपनी पसंद की सब्जियों को ऐड कर सकते हो बारीक काट के। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको थोड़ा गाढ़ा लगे तो थोड़ा पानी डाल के इसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट कर लीजिए और इस तरीके की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। तो इसको बनाने के लिए तवे पर हम थोड़ा सा लगा देंगे ऑयल। ऑयल के गर्म होने पर हम इसमें एक बड़ा स्पून से इसमें बैटर डालेंगे, इसको फैला देंगे। दूसरी तरफ भी ऑयल लगा देंगे और पलट पलट कर दोनों तरफ से सुनहरा रंग आने तक पका लेंगे। प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.